Hi friends, you are most welcome on our channel Anand English Literature. Today we will discuss about briefly history of England. देखिए, english literature पढ़ने से पहले कुछ England के इतिहास के बारे में जानकारी ज़रूरी है, क्योंकि इंग्लिश England के history पे ही बेस है। मीन्स इंग्लिश England का ही नेटिव लैंग्वेज है, इसका बर्थ प्लेस भी England ही है, इसका डेवलपमेंट भी England से ही हुआ है। बाद में आकर के धीरे धीरे हर जगह पे ये फैला, बट मेन इसका जो बर्थ प्लेस England है। तो England के जो इतिहास जैसे जैसे बढ़ा बदला, उस तरह से इंग्लिश में भी चेंजेज आया। सो England का इतिहास संक्षिप्त में ही जानना ज़रूरी है। english literature के अच्छे स्टूडेंट को ये ज़रूरी है जानना। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि England में जो आज हम लोग England जान रहे हैं, ये England का नाम England नहीं था। बहुत पहले अगर जाए तो England का कुछ और नाम था। हम बात करते हैं सबसे स्टार्टिंग में, एकदम बिगिनिंग टाइम में England, जो England का नेटिव पीपल था वो Celts कहलाता था। कभी कभी इसके प्रोनाउंसिएशन Celts भी पढ़ते हैं, Celts या Celts भी। तो सबसे पहले जो England का जो नेटिव है वो Celts था, जो अप टू 55 बीसी, यानी कि जब से England का history है, जब से England का history का स्टार्ट हुआ है, तो स्टार्टिंग टाइम में जो सेल्टिक्स ही लोग, यही सेल्टिक्स एक ट्राइब्स था, वहाँ के आदिवासी था जो जंगलों में रहा करता था। तो ये लोग सब ये मिडिल लैंड में England का जो जियोग्राफी है तो उसको मिडिल में नहीं रहता था, ये लोग सब साइड से जो समुद्र है उसकी एरिया में साइड साइड से ये लोग रहता था। Celts लोग कहलाता था, सेल्टिक्स। हाँ। और वो स्टार्टिंग जो इंग्लिश England का जो history स्टार्ट है England का, वो स्टार्टिंग से लेकर के 55 बीसी तक ये लोग वहाँ था। उसके बाद England पे रोमन्स का अटैक हुआ। Roman, ये Roman क्या है, तो आज हम लोग जो जानते हैं इटली, इटली की जो कैपिटल है रोम, तो उस टाइम ये पूरे इटली के रिप्रेजेंट करता था Roman, यानी रोम। रोम कहे तो आज के पूरे इटली। तो ये वहाँ के लोग को Roman कह, Roman कहलाता था। तो ये Roman लोग 55 बीसी में अटैक किया। आप शेक्सपियर का एक प्ले पढ़े हुएगा या आगे हम लोग पढ़ेंगे जूलियस सीजर। तो जूलियस सीजर ने स्टार्टिंग में ये England पे दो तीन बार अटैक किया, लेकिन उनको उतना सक्सेस नहीं मिला। लेकिन बाद में उसी का जो भाई थे वो भी अटैक किए, तो वो उसके बाद वो सक्सेस रहा इसमें और England पे ये लोग विजय प्राप्त कर लिया। फिर वे ये रोम का शासन इस्टेब्लिश हो गया England में, और वो 55 बीसी से लेकर के 444 या 50 एडी तक इसका शासन रहा। लगभग 500 सालों तक रोम, रोम का, रोम वालों का शासन England पे रहा। उसके बाद फिर यहाँ पे सत्ता परिवर्तन हुआ। Anglo Saxon और Jutes, ये Anglo Saxon Jutes ये सारे के सारे जर्मन ट्राइब्स थे, जर्मन के थे सब। और ये सब फिर 449 में England पे, यानी उस टाइम England नाम नहीं था, लेकिन अभी नाम उसको ही देते England ही, यानी ब्रिटेन भी था, ब्रिटेन कहलाता था, तो उस ब्रिटेन पे ये लोग अटैक किया, जिसमें सबसे पहले Jutes अटैक किया। उसके बाद Jutes के बाद सेक्शन आया, सेक्शन के बाद एंग्लो आया, ये तीनों अटैक किया। थोड़ा मैं इसके बीच की कहानी बता रहा हूँ। देखिए Roman, Roman लोग क्या हुआ कि रोम पे बाहरी आक्रमण, रोम जो इटली है उस पे बाहरी आक्रमण हो रहा था और रोम वालों England पे कब्जा बनाया था।
England को गुलाम बनाया हुआ था और इंग, और इटली खुद गुलाम यहाँ बनने जा रहा है, दूसरा, दूसरे लोग जो इस पे अटैक कर रहा है। रोम के शासक, रोम के सैनिक अधिकतर वो सारा England में था, यानी ब्रिटेन में था। तो जो रोम के जो रोम के जो कुछ सैनिक या यहाँ के जो लोग जो इटली में रहा यानी रोम में रहा रहता था, उन लोगों ने लेटर लिखा कि तुम दूसरे देश को गुलाम बनाए हुए हो और तुम्हारा देश खुद गुलाम बनने पे तुला हुआ है, पहले आओ अपने देश को तो बचाओ। ये लेटर लिखा। उसके बाद ये रोम के लोग जो England पे शासन किया था इतने लंबे समय से, लगभग 500 सालों से, ये लोग England को छोड़ करके अपना बोरिया बिस्तर संभाला और कूच कर गया अपने इटली, क्योंकि इसका देश पे भी अटैक हो रहा था, सैनिक था England में, तो ये लोग वहाँ से मूव किया इटली के तरफ। फिर जब इटली के तरफ आया तो वहाँ के जो पावर है, फिर थोड़े सेल्टिक्स लोग वहाँ के तो नेटिव पीपल थे, तो उन लोगों के पास थोड़ा वो गया। लेकिन इसी बीच में इसी बीच में इसी बीच England England पे एक बहुत खूंखार ट्राइब्स का अटैक हुआ। जो सेल्टिक्स लोग बच गया था क्योंकि Roman वाला तो वहाँ से मूव कर गया अपने कंट्री। तो एक ऐसे खूंखार आदि मानव का जो अटैक हुआ England पे, यानी उस टाइम के ब्रिटेन पे, तो सेल्टिक्स लोग अपने जान बचाने के लिए दूसरे ट्राइब्स के पास शरण में गया। वो था Anglo Saxon Jutes. ये सारा का सारा जर्मन था और समुद्री किनारे पे रहता था, व्यापार के लिए वो समुद्री मार्ग से पास में आता था। यानी ये दोनों तो समुद्र के किनारे रहता था। एक तरफ तो England है यानी ब्रिटेन जहाँ सेल्टिक्स लोग हैं, और उस साइड आ, ये जर्मन जो ट्राइब सब Anglo Saxon सब रहा करता था। तो सबसे पहले ये Jutes आया और फिर थोड़े समय बाद सेक्शन आया, उसके बाद एंग्लो भी आया। तो हुआ क्या कि Celts, जो सेल्टिक्स लोग थे वहाँ पे, वो एक एक कहे तो एक ऐसे लैंग्वेज में कि एक शेर से बचने के लिए दूसरे शेर के गोद में बैठ गया।
तो जो आक्रमण हो रहा था इस पे, उससे तो, उससे तो बच गया, उसके कब्जे में तो नहीं गया, लेकिन दूसरे ट्राइब्स था जहाँ Anglo Saxon Jutes इसके पास गया। तो फिर क्या हुआ, Anglo Saxon Jutes ये लोग इसको अपने कब्जे में ले लिया, गुलाम बना लिया इसको। सेल्टिक्स लोग, अब सेल्टिक्स लोग फिर इस इन लोगों का गुलाम हो गया Anglo Saxon का। और ज़्यादातर पीरियड में ऐसा हम लोग सुनते हैं Anglo Saxon period, Anglo Saxon period, but इसमें तो तीनों था, Anglo Saxon Jutes भी था, बट Jutes का नाम नहीं सुनते ज़्यादा। क्यों? क्योंकि Jutes थोड़ा पावर में कम था, Anglo Saxon ज़्यादा पावरफुल था। तो ये दोनों Anglo Saxon, ये दोनों मिलकर के पूरे England पे अपना कब्जा कर लिया और Jutes को एक एरिया जिसको आ, England उस टाइम पांच पार्ट में डिवाइड था, तो एक पार्ट केंट साइड पड़ता है, ये नॉर्थ नहीं साउथ और ईस्ट साइड में, England के जो मैप के साउथ और ईस्ट साइड में केंट है, तो वो एरिया दे दिया इसको Jutes को। अब बाकी पूरे एरिया पे Anglo Saxon अपना राज कायम कर लिया। इस वजह से इस पीरियड का Anglo Saxon ही नाम कॉमनली सब लोग जानते हैं, Jutes का नाम उतना नहीं आता। लेकिन सबसे पहले Jutes ही आया था, बाद में सेक्शन, उसके बाद एंग्लो आया था। तो ये अब ये लोग जर्मन का ट्राइब्स था, ये 449 टू 1066 यानी लगभग 600 वर्षों तक ये लोग England पे शासन किया। और इतने जब लंबे समय तक जब कोई शासन करता है तो धीरे धीरे वो भी वहाँ का ही कह तो वहाँ का ही सिटीजन हो जाता है। तो Celts जो था Anglo Saxon Jutes, धीरे धीरे सबके सब वो ब्रिटेन का ही सिटीजन हो गया, बन गया वहीं का सब। फिर इसके बाद England यानी ब्रिटेन के जो इतिहास में एक टर्न आया, फिर एक सत्ता परिवर्तन हुआ। वो हुआ कि जब Norman का अटैक हुआ England पे। एक ब्रिटिश history में एक टर्म आता है Norman कंक्वेस्ट, नॉर्मनों का विजय। ये 1066 में हुआ Norman का विजय, 1066 में। और ये है कौन Norman? देखिए ये Norman भी एक ट्राइब्स ही था और ये ट्राइब्स कॉमनली ये जाना जाता था स्कैंडिनेवियन से, यानी स्कैंडिनेवियन एक कलेक्टिव नाउन है जिसमें कई ग्रुप का, कई ग्रुप, कई कंट्री का जो ट्राइब्स था वो लोग वो लोग रहता था। यानी मेन रूप से चार कंट्री का एक नाउ कॉमनली नाम एक है ये स्कैंडिनेविया, जिसमें डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, आइसलैंड, ये चारों को मिला करके स्कैंडिनेवियन बोलते हैं। तो ये जो चार जगह है, डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन और आइसलैंड, ये चारों कंट्री का जो ट्राइब्स था वो चारों कंट्री का ट्राइब्स फ्रांस के एक जगह का नाम था नॉर्मंडी। फ्रांस में एक जगह है जिसका नाम था नॉर्मंडी। तो ये चारों कंट्री का जो ट्राइब्स वो फ्रांस के नॉर्मंडी जगह पे आकर बस गया था और उस जगह को जैसे अपने कब्जे में ले लेता है, जैसे हमारे यहाँ भी होता है कि कुछ आदिवासी सबको वो जिस एरिया के झुंड में होता है वो जिस एरिया में जाता है वो अपने जैसे कब्जा जैसे कर लिया, पूरे टेंट वेंट लगा करके, और वो लोग बस जाता है पूरे। वो जहाँ जाता है पूरे अपने बोरिया बिस्तर लेकर ही जाता है, जहाँ बस गया तो सारा वो लगता है वो अपना ही वो उसको समझ लेता है, चाहे किसी का भी रहे कब्जा कर लेता है। तो इसी तरह फ्रांस में आया, फ्रांस के नॉर्मंडी जगह पे, और उसको वो अपने कब्जे में ले लिया और वहाँ पे वो लोग बस गया, रहने लगा। तो फिर उस जगह का नाम, इन लोगों का नाम हो गया Norman. यानी ये सब ऐसे रियल में ये कहाँ के था सब, तो सब डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन, आइसलैंड से आया हुआ ट्राइब्स था जो फ्रांस के Norman जगह पे सारा बस गया। अब अब ये फ्रांस में जब आ गया तो फ्रांस से अब ये एक तो जगह इसके रहने के लिए बन गया। अब कुछ समय बाद ये फ्रांस से अटैक किया अब ये ब्रिटेन पे, फ्रांस से ब्रिटेन पे अटैक किया और 1066 में जो ये, ये दोनों के बीच जो लड़ाइयाँ हुई, Anglo Saxon, Jutes और जो Celts, ये सारे लोग वहाँ का ब्रिटिश का तो सिटीजन बन ही गया था। और इन लोगों से Norman का दोनों का फाइट हुआ, जिस फाइट में Norman लोग का ये जीत हुई और Anglo Saxon की हार हुई। यानी दस सौ छियासठ में ये लोग जीत गया, England को फतह कर लिया। फिर वहाँ पे अब England पे Norman लोगों की शासन कायम हो गई और दस सौ छियासठ से लेकर के लगभग बारह सौ बहत्तर, यानी ये एग्जैक्ट डेट नहीं है, कुछ आगे पीछे हर history में, इतिहास में आगे पीछे देता है, कुछ साल आगे पीछे, लेकिन लगभग तेरह सौ ईस्वी तक लगभग तेरह सौ ईस्वी तक ये नॉर्मनों का England पे कब्जा रहा, लगभग तेरह सौ तक। फिर तेरह सौ के बाद लगभग तेरह सौ के आसपास England जाकर के इंडिपेंडेंट हुआ, स्वतंत्र हुआ लगभग तेरह सौ के आसपास में, जब वहाँ पे एडवर्ड फर्स्ट सेकंड थर्ड ये सब का जो शासन आया था उस टाइम में England पूर्ण रूप से इंडिपेंडेंट हुआ और तब से लेकर के इसका अपना अपना ये अपना शासन सबका चलने लगा। तो हम देख रहे हैं कि England का जो इतिहास है ये जब से शुरुआत इसका हुआ है, स्टार्ट हुआ है, तब से ये दूसरे देश का ही गुलाम था। लगभग देखे तो आ, हजार साल तक, वन थाउजेंड ईयर्स से पल ज़्यादा ही हो गया, वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ईयर्स, इतने समय तक ये दूसरे देशों का गुलाम रहा, Roman का, Anglo Saxon का, Norman का। उसके बाद जाकर के गुलाम हो से ये छुटकारा मिला, यानी चौसर, जॉफ्री चौसर के टाइम में। उसके बाद ये लोग पंद्रहवीं शताब्दी से ये लोग दूसरी जगह घूमने लगे, देश को, द्वीप को खोजने में। England और खास यू, यूरोपियन जो कुछ कंट्री है, जैसे पुर्तगाल है, England है, फ्रांस, जर्मनी, हाँ, ये लोग दूसरे देश को खोज में सब निकलने लगे। तो फिर धीरे धीरे सारे कंट्री का डिस्कवर हुआ। पहले कंट्री तो था भी पहले से, लेकिन कनेक्ट नहीं था एक दूसरे से, लेकिन सब धीरे धीरे कनेक्ट हुआ। जो लोग उस टाइम जिस कंट्री के कनेक्ट में पहले आता था, जो लोग पहले जाता था, वो अपना गुलाम वो समझ लेता था कि इसका खोज मैंने ही किया है, वो अपने अंडर में उसको ले लेता था। जैसे कोलंबस है, सबसे पहले फोर्टीन हंड्रेड नाइन्टी टू में अमेरिका गया, तो ये कहते हैं कि अमेरिका का खोज उन्होंने ही किया, वहीं अमेरिका को फिर वो गुलाम बनाया। इसी तरह चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा जब इंडिया आए, तो इसे हम लोग history में पढ़ते हैं कि इंडिया का खोज वास्को डी गामा ने किया। ऐसा नहीं कि इंडिया इससे पहले नहीं था, इंडिया तो था ही, उससे पहले भी था, लेकिन वो उस कंट्री, यूरोपियन कंट्री और कंट्री का कनेक्ट में नहीं था। तो कनेक्ट में आया तो वो अपना दावा किया कि ये मेरा, मैंने ही इसका खोज किया। फिर धीरे धीरे वो लोग व्यापार के माध्यम से ये इंडिया को, ये तो सब लोग जानती हैं कि किस तरह से गुलाम इंडिया को फिर बनाया। ऐसे धीरे धीरे लगभग पूरे ये जो कंट्री है वर्ल्ड के जितनी भी कंट्री है, धीरे धीरे इसी तरह से सबको एक दूसरे कनेक्ट में आता गया, खुसते गया और जो पहले गया वो अब उसको गुलाम बनाते गया और इसमें सबसे आगे England हुआ। तो जो खुद इतने लगभग हजारों साल तक दूसरे का गुलाम था, वो पंद्रहवीं शताब्दी यानी सोलहवीं शताब्दी के बाद से ये दूसरे देश को भी गुलाम बनाने लगा। और इसी वजह से इसी वजह से इसका इंग्लिश जो लिटरेचर है, ये लैंग्वेज के बारे में नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगा कि इंग्लिश कैसे, किस तरह से इंग्लिश फैला और इंग्लिश का डेवलप कैसे हुआ, ये इंग्लिश नाम कहाँ से आया, ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा। तो ये England जैसे जैसे इसका अपना साम्राज्य बढ़ता गया, जैसे जैसे दूसरे देश को गुलाम बनाता गया, उसी के माध्यम से इस वहाँ का जो नेटिव लैंग्वेज इंग्लिश था वो फैलते गया, धीरे धीरे पूरे वर्ल्ड में ये इंग्लिश फैल गया और आज तो एक इंटरनेशनल लैंग्वेज के रूप में जाना जाता है। हर कंट्री में हर जगह पे इंग्लिश का यूज है, डिमांड है और इसके बिना काम चलता नहीं है। तो मैं एकदम ब्रीफली छोटे से वीडियो में आपको ये बताने की कोशिश किया। अगर आप लोग का डिमांड रहा तो और थोड़ी विस्तार से मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा। हम्म, अभी के लिए इतना ही। Thank you.